नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kumar Rishi and welcome to my channel. दोस्तों, हर कोई सक्सेस पाना चाहता है, हर कोई पैसा कमाना चाहता है। कोई भी ऐसा इंसान नहीं होगा इस धरती पर जो ये बोले कि मुझे पैसा अच्छा नहीं लगता, कोई ये बोले कि मुझे सक्सेस पसंद नहीं। लेकिन अभी भी 2% लोग ही पूरे वर्ल्ड में सक्सेसफुल हैं। 98% लोग अभी भी डेली की समस्याओं से, अपनी ज़िंदगी की रोज़मर्रा की जो उनकी छोटी-छोटी समस्याएं हैं ना, उससे जूझ रहे हैं। तो इसका रीज़न मैं आज आपको बताना चाहता हूं कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों ओनली 2% लोग ही सक्सेसफुल हैं। दोस्तों, एक बात आप समझ लीजिए कि किसी भी चीज़ को हम अगर करते हैं, कोई भी चीज़ हम बनाते हैं, तो हर एक चीज़ का यहाँ एक प्रोसेस है, हर एक चीज़ का यहाँ एक मेथड है। जब तक हम उसको फॉलो नहीं करेंगे, हम ना तो वो चीज़ पा पाएंगे, ना कोई चीज़ बना पाएंगे, ना कुछ प्रोड्यूस कर पाएंगे। इसी तरह अगर हम सक्सेस पाना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, तो उसका भी एक प्रोसेस है। और ये प्रोसेस आया कहाँ से? ये प्रोसेस नेचर ने हमें खुद दिया है। और जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं वो नेचर के इसी लॉ को फॉलो करते हैं। सिंपल, लोग जो भी सक्सेसफुल नहीं है वो प्रोसेस फॉलो नहीं करते। हर कोई शॉर्टकट ढूंढता है, कितना जल्दी से जल्दी वो अमीर हो जाए, कितनी जल्दी उसे सक्सेस मिल जाए, इसी के पीछे लगा हुआ है। इसीलिए 98% लोग भटक रहे हैं और सिर्फ 2% लोग ही सक्सेसफुल हैं जो ये प्रोसेस फॉलो करते हैं। तो क्या है वो प्रोसेस, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो को अंत तक देखिए। अगर आप ये प्रोसेस अच्छे से समझ गए तो फिर आपको लाइफ में सक्सेसफुल होने से, पैसा कमाने से कोई नहीं रोक सकता। ये प्रोसेस हमारी आंखों के सामने है, हम इसे देखते भी हैं, समझते भी हैं, लेकिन फॉलो नहीं करते। बस यहीं पर चूक होती है दोस्तों। यही चीज़ डिफ्रेंशिएट करती है एक सक्सेसफुल पर्सन और अनसक्सेसफुल पर्सन के बीच में कि सक्सेसफुल लोग प्रोसेस को फॉलो करते हैं सक्सेस के, और अनसक्सेसफुल लोग शॉर्टकट ढूंढते हैं, प्रोसेस को डेविएट कर देते हैं। और जब आप प्रोसेस को डेविएट करेंगे दोस्तों तो आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। आप अगर किसी कंपनी में जॉब करते हैं, कोई प्रोडक्ट बनाते हैं, तो आपके पास एक प्रोसेस सीट होती है। उस प्रोसेस सीट में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस लिखा होता है और आप जब वो एक स्टेप कंप्लीट कर लेते हैं उसे टिक कर देते हैं, फिर दूसरा करते हैं उसे टिक कर देते हैं, और फिर आप एंड रिजल्ट तक पहुंचते हैं, आपको आपका आउटपुट मिलता है। अगर आप इनको फॉलो नहीं करते हैं तो आपका आइटम रिजेक्ट हो जाता है, ये भी आपको अच्छी तरह पता है। तो क्या है वो प्रोसेस, चलिए मैं आज आपको बताता हूं। दोस्तों, जो हमारा किसान है ना, जो अन्न उगाता है, ये प्रोसेस वहीं से आया है और बहुत ही सिंपल है। जब एक किसान पैसा कमाना चाहता है तो किसान पैसा कैसे कमाएगा? जब उसकी फसल मार्केट में बिकेगी, करेक्ट। तो फसल पहले उसे उगानी पड़ेगी, करेक्ट। तो फसल वो कैसे उगाएगा? तो फसल उगाने के लिए किसान क्या करता है, सबसे पहले वो अपनी ज़मीन को रेडी करता है दोस्तों, अपने खेत को रेडी करता है, अपनी ज़मीन को अच्छे से जोतता है।
उसको इस कदर जोतता है कि उसमें जितनी भी अनवांटेड चीज़ें हैं, पुराना जो भी खरपतवार, जो भी जंगली पौधे उगाए हैं, सबको उखाड़ फेंकता है। एकदम जमीन को ऐसा बना देता है कि जैसे एकदम नई हो। और फिर जब वो ज़मीन तैयार हो जाती है, फिर उसमें मौसम के अकॉर्डिंग बीज बोता है। जी हाँ दोस्तों, मौसम के अकॉर्डिंग। सर्दी का मौसम है तो सर्दी का बीज, सर्दी में क्या फसल होती है उसका बीज। गर्मी का मौसम है तो गर्मी में कौन सी फसल उगती है उसका बीज। बरसात का मौसम है तो बरसात में कौन सी फसल उगती है उसका बीज बोता है। कोई भी उल्टा सीधा बीज नहीं बो देगा कि ज़मीन रेडी है चलो मैं कुछ भी बो दूं उगाएगा। नहीं दोस्तों, यहीं पर प्रोसेस फॉलो करना होता है। तो जब उसकी ज़मीन रेडी हो गई, उसने ज़मीन को उपजाऊ एकदम परफेक्ट बना दिया, फिर वो मौसम के अकॉर्डिंग उसमें बीज बोता है। अब उसने जब बीज बो दिया तो फिर वो क्या करता है, उसके खाद, पानी और सनलाइट की व्यवस्था करता है। आप ये मत सोचिए कि आपने ज़मीन में बीज बो दिया तो फसल अपने आप उगाएगी। हो सकता उग भी आए लेकिन ज़्यादा दिन तक नहीं टिकेगी, उस क्वालिटी की नहीं उगेगी जिस क्वालिटी की आप चाहते हैं। इसीलिए प्रोसेस, फिर वही बात कहूँगा, प्रोसेस फॉलो करिए। आप सोचेंगे मैंने बीज गाड़ दिया, डेली बस पानी देता रहा हूँ उसे, कोई ना कोई फसल जब बीज बोया है तो उगी आएगी, तो वैसी ही उगेगी जैसा आप प्रोसेस फॉलो करेंगे। आप अगर उसमें अच्छी क्वालिटी की खाद डालेंगे तो बहुत ही अच्छा जो आपको रिजल्ट चाहिए उस बीज से वो रिजल्ट आपको मिलेगा। अब जैसे ही बीज अंकुरित होकर बाहर आता है तो फिर जब धीरे धीरे फसल बढ़नी शुरू होती है तो किसान क्या करता है, उस फसल को कीटों से बचाता है, कीड़ों से बचाता है, कीटनाशक उसमें डालता है। नहीं तो फसल जब बहुत अच्छी होगी तो कीड़े उस पर अटैक करेंगे और उस फसल को बर्बाद कर देंगे और किसान को नुकसान हो जाएगा। इसीलिए जब फसल उसकी बढ़ रही है तो वो उसमें कीटनाशक डाल के उस फसल की देखभाल करता है, उसकी सुरक्षा करता है। फिर क्या करता है वो, फिर वो जब फसल रेडी हो जाती है तो उसकी काटने की व्यवस्था करता है, उचित टूल लाकर उस फसल को काटता है, उसको रेडी करता है और फिर अप्रोप्रिएट मार्केट में ले जाके उसे बेचता है और फिर पैसा कमाता है। ये है किसान का पैसा कमाने का प्रोसेस। अब आप और हम अगर पैसा कमाना चाहते हैं, सक्सेस पाना चाहते हैं, तो हमें भी ऐसा ही सेम प्रोसेस फॉलो करना है। ये नेचुरल प्रोसेस है, नेचर गिवन है, जो नेचर ने हमें सिखाया है किसान के थ्रू। हमें क्या करना है, हमारा अगर हम सक्सेस पाना चाहते हैं या कुछ अपनी लाइफ में बनना चाहते हैं तो सबसे पहले हमारा एक गोल होना चाहिए। जैसे किसान को पता है कि सर्दी का मौसम आ गया है तो हमें सर्दी के फसल अकॉर्डिंग जो फसल बोनी है उसके बीज वो मार्केट से लेकर आता है और उसे पता है कि ये बीज अब मुझे बोने हैं। तो आपको भी पता होना चाहिए कि आपको लाइफ में बनना क्या है, करना क्या है, आप कहाँ पहुँचना चाहते हैं। जब आप ये चीज़ दिमाग में अपने सेट कर लेते हैं तो आप अब उसके अकॉर्डिंग अपनी ज़मीन तैयार करिए, अपनी ज़मीन को जोतिए, अपने आप को जोतिए, अपने आप को तैयार करिए। आपके अंदर जो खरपतवार उगे हुए हैं, जो पुराने जंगली, जो रूढ़िवादी विचारधारा आपके अंदर पनप रही है, जो पुराने सड़े गले थॉट्स हैं, उन सबको निकाल बाहर फेंकिए दोस्तों। इसका मतलब है कि आप कुछ नया सीखने के लिए, अपने गोल को अचीव करने के लिए अपने आप को तैयार कर रहे हैं। जब तक आप अपने आप को तैयार नहीं करेंगे, आप सोचें कि मेरे पास आइडिया आ गया है, मैं सपोज डॉक्टर बनना चाहता हूं तो बस मैं अब डॉक्टर बनने के लिए तैयार हो चुका हूं। जी नहीं दोस्तों, आपको तैयारी करनी पड़ेगी, आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी, आपको एग्जाम्स की प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, आपको अपने आप को तपाना पड़ेगा। इसका मतलब है जब तक आप अपने आप को रेडी नहीं करेंगे, आप मैदान में मत कूदिए। अगर आप किसी युद्ध में जा रहे हैं तो आप बिना हथियार के लड़ने अगर पहुंच गए तो आप अपना सर कटा के ही आएंगे, बस, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। अपने आप को तैयार करिए, ठीक है ना, अपने आप को तैयार करिए। अपने आप को तैयार करने के बाद फिर क्या करेंगे आप? किसान क्या करता है? बीज बोता है। मतलब आपका जो थॉट, आपका आइडिया, आपका कॉन्सेप्ट, अब वो काम आएगा, क्योंकि आपने अपने आप को तैयार कर लिया है। अब आप क्या करेंगे? नेक्स्ट प्रोसेस, किसान क्या करता है? बीज बोने के बाद खाद, पानी, सनलाइट डालता है। आपको भी स्किल सेट डेवलप करनी होगी, अपने आप को ट्रेन करना होगा, अपने आप पे इन्वेस्ट करना होगा। आपको सक्सेस पाने के लिए आप जो कुछ भी बनना चाहते हैं उसके लिए क्या स्किल सेट चाहिए, क्या एजुकेशन चाहिए, ये सब चीज़ आपको एक्वायर करनी होगी। आपको अपनी स्ट्रेंथ डेवलप करनी होगी, अपनी पर्सनैलिटी डेवलप करनी होगी। ये सब आपके खाद, पानी, सनलाइट हैं जो आपके बीज को फसल बनाने के लिए ज़रूरी हैं, वो आपको अपने ऊपर अप्लाई करने होंगे। जब आप ये सब कर लेंगे तो आपके बीज में से फसल फूट जाएगी और फसल धीरे-धीरे पकने लगेगी। आप उसे अपनी आंखों के सामने अपने सपने को सच होता देखने लगेंगे। लेकिन फिर एक प्रोसेस आपको फॉलो करना होगा जो किसान करता है, कीटनाशक डालता है ताकि आपकी फसल को कोई हानि ना पहुंचाए। मतलब जब आप धीरे-धीरे सक्सेसफुल होने लगेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि यार मैं थोड़े लाइफ के मजे भी तो ले लूं। तो ऐसे में आप गलत संगत में जा सकते हैं, आपके अंदर गलत थॉट डेवलप हो सकते हैं, गलत नशे और इन सब चीज़ों में आप इन्वॉल्व भी हो सकते हैं। इसलिए इन सब चीज़ों से भी आपको अपने आप को बचा कर रखना है। और यही किसान करता है, अपनी फसल को बचाता है, बाहर से प्रोटेक्ट करता है कि कोई बुरी चीज़ उसकी फसल को नष्ट ना कर दे। उसी तरह जब आप सक्सेसफुल हो रहे हो, आप अपने सपने को अचीव कर रहे हो, अपने गोल की तरफ बढ़ रहे हो, तो आप गलत संगति से अपने आप को बचा कर रखें दोस्तों। आपकी ऊर्जा नहीं तो ये सब लोग ले लेंगे, चूस लेंगे और फिर आप सफल नहीं हो पाएंगे।
इसीलिए उसी प्रोसेस को फॉलो करिए। कई लोग सोचते हैं कि यार मुझे तो सफलता मिलने ही वाली है, बस अब तो क्या है, अब मैं अपनी लाइफ के मज़े भी लेना शुरू कर देता हूँ, और बस यहीं पर उनका फेलियर स्टार्ट हो जाता है। इसीलिए गलत संगति से बचिए, गलत थॉट से बचिए, गलत चीज़ों से बचिए, अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते रहिए। फिर क्या करता है किसान, उसकी फसल जब बढ़ जाती है तो फिर उसे वो काटता है। अब आप रेडी हो चुके हैं अपने आप को मार्केट में सेल करने के लिए। आप अपने आप को मार्केट में प्रोजेक्ट कर सकते हैं कि मैं ये हूं, मैं ये बन चुका हूं, ये मेरी आइडेंटिटी है। तो ऑटोमेटिकली लोग आपके पास आएंगे, आपके कस्टमर क्रिएट होंगे और आप दिन दूनी रात चौगुनी वृद्धि करेंगे, पैसा कमाएंगे, नेम कमाएंगे, फेम कमाएंगे। इस प्रोसेस को जो जो लोग फॉलो करते हैं दोस्तों, वही लोग सक्सेसफुल हैं। बाकी इन सब चीज़ों में जो शॉर्टकट ढूंढते हैं ना कि अपने आप को तैयार नहीं किया और मैदान में कूद गए, तो वो धराशाही ही होते हैं। ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपने अपने आप को तैयार अच्छी तरह किया हो और आप युद्ध में लड़ने जा रहे हो तो आप हार के आ जाएं। अगर आप हारेंगे भी तो आप इतने मजबूत हो चुके होंगे कि आप दोबारा लड़ने के लिए जा सकते हैं मैदान में। इसीलिए इस छोटे से प्रोसेस को मैंने बड़े आसान तरीके से आपको समझाया। अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो ज़रूर पैसा और सफलता आपके कदम चूमेगी। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा और अगर ये पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों। अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, डिस्कस भी करिए। फिर एक अच्छे Motivational video के साथ आपसे मिलूंगा। मेरा चैनल SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल icon प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियोस के फ्यूचर notification आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। Thank you very much.